हेलो दोस्तों वेलकम बैक एक बार फिर्ट से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल राजा क्रिकेट पेडिक्सन में तो आज हम बात करेंगे एशिया कप की जो स्टार्ट होगा सत्ता ही सगस्त से और यह खेला जाएगा 12 सितंबडаров तक इसमें टोटल 13 मैच खेले जाएंगे और 13 मैच से जो रहेंगे वह इस तरीके से रहेंगे साम सारे 7 भजे से स्टार्ट मैचला होंगे जो भी मैच होगा वह साम 5-7 बज़े से होगा और उसका उनु में वह आपका रहेगा और इसमें तो सबसे जरूरी चीज आप देखिए कि आपकी स्कीन पर है हमारा वाट्सप नॉमबर 8447-9353-974-973-597 इसको नोट कर लो और हमें टेलिग्राम को आप जॉइन करना चाहते हो तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सन मिल जाएगा और हमारे हां जो आपको प्रेडि दिक्कत हा रही है लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो डारेक्ट लिए आप वाट्सप पर मेसेज करके टेलिग्राम का लिंक ले सकते हो वहां से भी आपको टेलिग्राम पर ज्वाइन करवा जाएगा तो चलिए बात करते हैं एस्या कपके एक बार टोटल गूरूप्स की कि कि इतने गूरूप्स हैं कैसे कैसे बनाए गई हैं तो सबसे पहले तो टीम के बारे में जान लिए टोटल इसमें चैटी मैं पहले टीम इंडिया पाकिस्तान होंग कॉंग ठीक है श्री लंका अफगानिस्तान बंगलादेश यह टोटल चैटीम हैं और इसमें दो गूरूप बनाए गए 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 है दो गूरूप बनाए गए पहला जो गूरूप है स्रीम का अफगानिस्तान बंगलादेश तीक हैं तो यह टोटल चैटीमहें गरूप दूसरी चीज अभी मैं आपको एक हिंट देता हूं यही पर गुरूब बी में जो भी मैचेस होंगे ना वह पंटर को थोड़ा सपोर्ट करने वाले होंगे अच्छे मैच होंगे गुरूब बी के क्योंकि इसमें स्रीलंका अफगानिस्तान और वंगलादेश तीनों ही सम्थिंग सम्थिंग एक जैस पहला दुवई इंटर्नेशनलल किरिकर्ट स्टेडियम दूसरा सब्सक्रास आप सपोर्ट करता ही यहां पर 160-70 छोटा स्कोर माना जाता है जो आराम से चेजेविल होता है बाकी पिछ पर डिपाइंड करता है कि किस तरीके से खेल रही है वो पता जलता है मैच के टाइम पर तो यह मैं आपको जानकरी देदी और आगे आप देख लीजिए एक बार टीम के बारे में फिर से पर टीम नहीं है अब आगे चलते हैं आगे चलने के बाद सबसे जरूरी चीज़ जो मैं वीडियों बताने बाला हूं वह यह कि वह की टीम क्या है ठीक है और आगे बताऊंगा आपको की पंटर टीम क्या है अब बुकी टीम इस एस्या कप की कौन-कौन सी है वह जान लीज अब की आपको खुद जानते हैं कि होग कोई मैच मुश्किल से जीतेगी परीग है न तो ऑविसली जो भी पंटर इस टीम के साथ रहेगा तो ऑविसली लॉस के साथ ही रहेगा दूसरी चीज बंगलादेश अफगानिस्तान बंगलादेश में वाली बात नहीं रही जो पह करेंगे आफिफ हुसैन मुदिस्क हुसैन महमुद दिल्ला ठीक है और मेहदी हसन अनामुलहक मुसफिर रह्मान मुस्तफिर रह्मान तो मतलब यहीं तस्कीन आमत यहीं मतलिंगी टीम है एक वार अगवानिस्तान का स्कॉर्ट की तरब डाल लेते हैं कि जो प्लेंग 11 है व रह्मत उल्ला गुर्वराज हैं जो अच्छे बल्लेबाज हैं करीम जायनात है मुझे रहमान है नूर रहमाद है रासित खान है नभी नुर्लक है तो यह टीम भी एक एवरेजी टीम है मुझे लगता नहीं कि बहुत ज्यादा अच्छा प्रतान करेगी इसलिए इसको भी केटगरी में डाला क्या है यह आगे चलते हैं बंगलाधे весь की आगे चलते हैं पंटर टीम की तरफ तो वह इंडिया-इंडिया इसलिए को मान करते हैंकि इंडिया कब जीते लोब जीतते यह वह करते हिसलि啊 Daso Ahmad कर था सब्सक्राइब नुक्सान उठाएगा जो टीम है इंडिया की रोई सर्मा कप्तान है ब्राट को लिए सूर्ड कुमार यार्द में यह बल्लेवाज में हार्दिक पांडे हैं रविन जटेजा है और विकेट कीपर तीन लेकर गई है टीम के लाहुल इसकार्टिक इसमें से दो लिए अब बात करते हैं पाकिस्तान की टीम की तो पाकिस्तान की टीम भी बहुत सही टीम है बावाराजां फकर्जमन हैदर अली कुछ दिल साह ऐसेवली इनके पांच बल्लेवाज आल लाउंडर की बात करें तो इसकार एमद सदाप खान मौम्मद नवाज यह राउंडर ह विकिट कीपर मुहम्मद रिजवान जोगी बहुत अच्छे बल्लेवाज हैं और बॉलर की बात करें तो हरीस राव असन अली नईम सहा उस्मान कादिर यह इनके गैंजबाज है और साहीन अफ्रीदी बहार हो चुके हैं को चोटिल है कोई दिक्कत है इस बज़े से वह नहीं मनाये थे फाइल इंडिया हारी थी दुख हुआ था इंडिया के हानने का लेकिन पाकिस्तान ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था उसे अप में अब आगे चलते हैं कि एस्या कप एनलेसिस क्या रहेगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझा दिए इस वीडियो साओं मेच जैसे की बंगलादेश से माल लो अफगानिस्तान का होंग को tähän तरफा हि ही मैच या फिर पाकिस्तान का होंग कॉंग से हो रहा है तो इस तरीके से 60-70 परसेंट इसमें वन साइडेड मैचेस होंगे और 30-40 परसेंट मैचेस आपको अच्छे मतलब एक फाइटेबल जो इसकोर होता है या लड़ने वाले कभी यह टीम ऊपर कभी यह टीम ऊपर इस तरीके से म मैच की प्रेडिक्शन प्रिव्यू डेली मैस से पहले आपको वीडियो भेजा करेंगे चैनल पर और वीडियो उन्हीं भाईयों को दिखेगी जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा और हमारे वैल आइकन को अन कर लेगा नोटिफिक्शन उन्हें मिलते रहेंगे तो दोस्तों बाई बाई वाई वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बूलना थैंक्यू